इस हिरन बर्ड को पानी में एक मशली तरपती हुई दिखाई देती है और वो इसको हंट करने ही वाली थी कि तब यचानक से पीछे से एक और मशली गुजरते हुए चली जाती है और हिरन बर्ड भी डिस्ट्राक्ट हो जाती है और उसको पकरने के लिए चली जाती है वो गहरे पानी में कुछ दिर चलने के बाद वापिस उस मश्ली को पानी में छोड़ देती है और उसकी जान बचा लेती है दोस्तो जानवर बेजुपान है लेकिन दर्दोंने भी समझ में आता है